Hey guys, welcome to our channel. My name is Afsar and you watching Technical Afsar YouTube channel. So guys, finally दो तीन महीने मेहनत करने के बाद हैमस्टर कॉम्बैट ने अपना एयर ड्रॉप लॉन्च कर दिया है और अब आप इसको ट्रेडिंग कर सकते हो। क्या ये खुशी की बात है? नहीं, ये काफी अफसोस की बात है बिकॉज यहाँ पर हैमस्टर कॉम्बैट ने जिस तरीके से यहाँ पर इसके वैल्यू को निकाला है, सबसे पहली बात एक तो जो एयर ड्रॉप की साइज है वो बहुत छोटी है। एयर ड्रॉप के जो टोकन्स है वो जो प्रोवाइड किए गए हैं काफी कम अमाउंट के अंदर है और उसके अलावा इसकी वैल्यू को अच्छा निकालना चाहिए था। देखो जो वैल्यू निकलती है ना, ये खुद प्रोजेक्ट ही डिसाइड करता है कि उसकी वैल्यू क्या निकलेंगी। बट यहाँ पर हैमस्टर कॉम्बैट ने इसकी वैल्यू जब स्टार्टिंग में स्टार्ट हुआ था तो भाई तब इसकी वैल्यू गई थी zero point one three, zero point one four highest गई थी एंड उसके बाद से जो ये नीचे गिरी है तो अब तक इसने उठने का नाम तक नहीं लिया है। बट आप में से कई सारे लोगों ने जितने भी कॉइन्स को इकट्ठा किया होगा वो सारे के सारे आपके कॉइन डेफिनेटली आपके अकाउंट के अंदर आ चुके होंगे, जो भी आपने यहाँ पर एक्सचेंज सिलेक्ट किया होगा, चाहे वो आपका बाइनेंस हो, चाहे BYBIT हो या फिर बिटगेट हो। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर से आप किस तरीके से विड्रॉल कर सकते हैं। पहले मैं आपको ये बताऊंगा, फिर उसके बाद हम बाकी की बातें करेंगे। तो जैसे मेरे अकाउंट के अंदर देखो, सबसे पहले हम वॉलेट वाले ऑप्शन के अंदर जाएंगे एंड स्पॉट वाले ऑप्शन के अंदर अगर जाते हैं तो यहाँ पर आपको दिख रहा है एच एम एस टी आर जो कि हमारे पास में है चार हजार दो सौ नौ एंड यहाँ पर फंडिंग के अंदर कुछ नहीं है। मैं यहाँ पर ट्रेड वाले ऑप्शन के अंदर जाऊंगा जो कि आपको नीचे शो हो रहा होगा। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस वाले ऑप्शन के अंदर इस वाले एरो के ऊपर आपको क्लिक करना होता है। यहाँ पर आई थिंक बीटीसी या फिर और को सिलेक्ट होगा तो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा H M S T R U S D T and उसके बाद आपके पास ये वाला चार्ट ओपन हो जाएगा। या फिर किस केस, कुछ कुछ केसेस के अंदर ये जो चार्ट है ये अलग तरीके से दिख सकता है। जैसे कि देखो यहाँ पर मैंने क्लिक किया, भाई आपको ऐसे भी दिख सकता है। तो ये इस तरीके से आपको चार्ट दिखेगा। बट चलो मान लो कि आपको इस तरीके से चार्ट दिख रहा है तो सबसे पहले इसके अभी जो वैल्यू जो चल रही है वो चल रही है zero point zero zero eight six. मान लीजिए कि अगर आपके पास में एक हजार यहाँ पर अगर टोकन्स है तो आप लोगों को सात हजार साढ़े सात, सात या साढ़े सात डॉलर यहाँ पर देगा, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा। अगर आपके पास में यहाँ पर वैल्यू 0.01 होती, जो कि सभी लोगों ने प्रिडिक्ट किया था और यही इसकी वैल्यू निकल कर आई थी, बट जिस तरीके से इसका ग्राफ नीचे गिरा है उस तरीके से आप देख सकते हैं कि भाई इतना नीचे गिरा है कि बस पूछो ही मत। एक टाइम के ऊपर उठा था एंड उसके बाद जैसे नीचे गिरा, ये देखो यहाँ पर ग्राफ इतने ऊपर था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ग्राफ था एंड उसके बाद जैसे नीचे गिरा भाई तो अब तक उठने का नाम नहीं ले रहा है। तो अब आपको क्या करना है, तो भाई देखो मैं आपको यही चीज सजेस्ट करूंगा, जो भी आपको बेटर से बेटर वैल्यू मिल रही है आप उसमें अपने कॉइन को सेल कर सकते हो, होल्ड भी कर सकते हो, बट होल्ड करने का सेंस नहीं बनता है। उसके पीछे का मैं आपको रीजन बताता हूँ। अब उसके पीछे का रीजन यही है कि भाई काफी सारे लोग इस वैल्यू को देखने के बाद और अपना विड्रॉल करने के बाद हैमस्टर कॉम्बैट को डिलीट करेंगे, अकाउंट को डिलीट करेंगे या फिर उसको खेलना बंद कर देंगे तो भाई डेफिनेटली उसकी वैल्यू खत्म हो जाएंगी। और हैमस्टर कॉम्बैट ने जिस तरीके से रोड मैप लाया है कि भाई अब हम नेक्स्ट ईयर में क्या करेंगे, किस तरीके से हमारा एयर ड्रॉप आएगा, तो वो सारी जो चीजें रोड मैप जो मैंने देखा है भाई उसके अंदर यही चीजें दिख रही है कि अभी तो छह महीने तक आपको एयर ड्रॉप मिलेगा ही नहीं, और छह महीने के बाद आपको मिलेगा भी तो उसमें वैल्यू अच्छी खासी निकल कर नहीं आने वाली है। तो चलो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ, ये मैंने आपको चार्ट बता दिया, यहाँ पर हमने सिलेक्ट कर लिया है। तो सिलेक्ट करने के बाद ये हमें रेट अभी जो भी मिल रहे हैं, तो आपको क्या करना होगा, आपको बाय नहीं करना होगा, आपको सेल करना होगा। अब आप जैसे सेल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला चार्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप बाय करके इसको खरीद सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि भाई वैल्यू बढ़ेंगी तो आप खरीद सकते हो, या फिर आप यहाँ पर सेल कर सकते हो। अब जब आप सेल के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो कर्सर है यहाँ पर जो आपको जो देखने को मिल रहा है, इसको आपको एकदम हंड्रेड परसेंट तक स्लाइड कर लेना है, तो आपके जितने भी टोकन्स होंगे वो सारे के सारे सिलेक्ट हो जाएंगे। अगर आप इसको आधा स्लाइड करते हो फिफ्टी परसेंट, तो यहाँ पर फिफ्टी परसेंट टोकन सिलेक्ट होंगे, twenty five percent, seventy five percent and hundred percent. तो यहाँ पर मेरे जितने कॉइन्स है उसकी वैल्यू निकल कर आई है, आ रही है थर्टी सिक्स डॉलर, जो कि स्टार्टिंग में फिफ्टी सेवन डॉलर थी। कितनी? Fifty four dollar. So guys यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई फिफ्टी फोर डॉलर से जस्ट थर्टी सिक्स डॉलर रह चुकी है। इसको अगर सेल करना है तो डेफिनेटली यहाँ पर हम एक काम कर सकते हैं। देखो अभी के लिए ना मैं यहाँ पर छोटा अमाउंट लेता हूँ, थ्री टू फिफ्टी टू में यहाँ पर मेरे ये ले लेता हूँ हैमस्टर्स, एंड इसको हम सेल के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो कॉइन्स है वो सेल हो जाएगा। बट मैं अगर इसको अगर सेल करूंगा तो ये प्रॉब्लम क्या होगी पता है आपको, इसमें यहाँ पर ना मैं मैं अगर इसको सेल करता हूँ तो भाई अभी के लिए मेरे कुछ चार्जेस कट जाएंगे और फायदा कोई भी नहीं होगा। इसलिए आपको सेल नहीं करना है एंड बाय भी नहीं करना है। तो आपको जब सेल करना है जब आपको अच्छी वैल्यू यहाँ पर मिलती हो, अगर ये जीरो पॉइंट नाइन जीरो अगर होती है, नाइन जीरो नहीं, जीरो पॉइंट जीरो नाइन जीरो अगर होती है तो भाई थोड़ी बहुत अच्छी मिलेंगी, बट मुझे नहीं लगता है कि वहां तक ये पहुंचेगा। अगर पहुंच भी जाता है तो भाई नीचे उतरेगा। जो लोग आप लोगों को बोल रहे हैं कि भाई आप दस दिन तक होल्ड करके रखो तो मत करो, अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करो। अब यहाँ पर मैंने आपको बता दिया बाइनेंस का। अब चलते हैं हम BYBIT के ऊपर। BYBIT के ऊपर आपको क्या करना होगा, डेरिवेटिव्स का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लॉन्ग एंड शॉर्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके साइड में चार्ट्स के साइड में आपको ट्रेड का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको ट्रेड के ऊपर जाना है, बाय लॉन्ग बाय शॉर्ट का यहाँ पर जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है ये ट्रेड के लिए है। बट हमें क्या करना है, हमें अपने कॉइन को सेल करना है। कॉइन को सेल करने के लिए यहाँ पर उसी मेथड से हम हमारे कॉइन को सेल कर सकते हैं जिस मेथड से मैंने भी आपको वहां पर बताया था। तो अब इसके लिए आपको क्या करना है, स्पॉट वाले ऑप्शन के अंदर आप आएंगे, यहाँ पर जहां पर बीटीसी है इसको सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर आप अपना H M S T R enter करेंगे। ये H M S T R आ चुका है एंड आप इसको यहाँ से सेल कर सकते हो या फिर बाय कर सकते हो स्पॉट वाले सेक्शन से। तो यहाँ से ये सेल एंड बाय हो जाएगा। वैल्यू सबकी प्लेटफॉर्म की सेम होती है। अब चलेंगे हम थर्ड वाले में जो कि है बिटगेट। भाई बिटगेट के ऊपर क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ पर हम ट्रेड वाले ऑप्शन के ऊपर आएंगे एंड यहाँ पर हमारा H M S T R selected है एंड यहाँ पर भी आप वैल्यू देख सकते हैं लगभग उतनी ही है। तो यहाँ पर भी आपको सेल वाले ऑप्शन के ऊपर जाना होगा एंड यहाँ पर अपने सभी जितने भी कॉइन्स है उनको लेकर डायरेक्टली इसको सेल करना होगा, तो आपके जितने भी कॉइन्स है वो सेल हो जाएंगे। तो ये तरीका है। अगर आपने अपने हैमस्टर कॉम्बैट का वॉलेट ले withdrawal ले लिया है और वो आपके बाइनेंस अकाउंट के ऊपर, बिटगेट या फिर BYBIT अकाउंट के ऊपर अगर आ चुका है तो आप उसको इस तरीके से सेल कर सकते हो। अब मानो आपने यहाँ पर सेल किया है तो आपको पैसे कैसे मिलेंगे? अब जो पैसे है, मैं आपको पैसे का भी सीन बता देता हूँ, वो चीज सॉरी मेरे माइंड से निकल गई थी। जैसे कि हमने सेल कर लिया, सेल करने के बाद आप वॉलेट के अंदर आएंगे तो यहाँ पर अभी जो स्पॉट के अंदर जो आपको बैलेंस देखने को मिल रहा है, हो सकता है कि आपको आपके फंडिंग वाले ऑप्शन के अंदर देखने को मिले। अगर फंडिंग वाले ऑप्शन के अंदर आपको नहीं अगर देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको ट्रांसफर का ऑप्शन आता है। जैसे यहाँ पर ट्रांसफर का आपको ऑप्शन आएगा, आप स्पॉट से इसको फंडिंग में डाल सकते हो। इतना करने के बाद दो ऑप्शन से आप यहाँ पर अपने सेलिंग कर सकते हो या फिर आप अपना पैसा निकाल सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन तो ये है कि आप यहाँ पर आ जाओ होम वाले अपने फंडिंग वाले ऑप्शन के अंदर, और जो आपने कन्वर्ट किया है वो डॉलर आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। पी टू पी वाले ऑप्शन के अंदर आकर यहाँ पर आप लोगों को अपना कॉइन दे सकते हो, जिसकी कॉस्ट आपको 89 रुपीज तक मिल सकती है। जैसे ये देखो, मैं सेल के ऊपर अगर जाऊंगा तो 88 रुपीज यहाँ पर कीमत बता रहा है एंड यहाँ पर, बट ये ट्रेड थोड़ा अभी के लिए रिस्की हो सकता है because uh, काफी सारे यहाँ पर स्कैमर्स भी होते हैं। तो आपको दूसरा जो तरीका है आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। आप दूसरा तरीका कौन सा है, तो ये देखो, जैसे कि हम आ जाएंगे यहाँ पर अपने स्पॉट में। स्पॉट में आने के बाद हैमस्टर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब हमको सेलेक्ट करना होगा आई थिंक ट्रांसफर वाला। सो ट्रांसफर वाले में आने के बाद हमारे सभी अमाउंट लेकर हम ट्रांसफर करेंगे तो ये तो हमारे इसी में जाएंगे। तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, होम के अंदर आना है एंड ये जो राइट कॉर्नर पे ये जो ऊपर जो आपको देखने को मिल रहा है ना, ये हैंड वाला, ये देखो सबसे इस साइड में मैं आपको बताता हूँ, ये वाला राइट में, तो इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको सेंड कैश का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ से आप कैश को सेंड कर सकते हो, जो भी आपके टोकन्स है वो आप यहाँ से लेंगे एंड सॉरी यहाँ से आप इसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ इसको, स्पॉट वाला आप ले लेंगे तो डायरेक्टली आ जाएगा, बट यहाँ पर मैं H M S T R select करता हूँ तो यहाँ पर देखते हैं आता है क्या। सिलेक्ट क्रिप्टो नहीं आ रहा है तो आपको स्पॉट के ऊपर अपना बैलेंस लेना होगा। जैसे मैंने आपको बताया, जो भी आपका स्पॉट में बैलेंस पड़ा हुआ होगा उसको आप यूपीआई के थ्रू यहाँ पर ले सकते हो। सो, इस तरीके से आप अपने कॉइन्स को सेल कर सकते हो। अगेन अगर आपको कोई दिक्कत या प्रॉब्लम अगर हो रही तो आप नीचे कमेंट जरूर कर सकते हो। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो बढ़िया लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके दोस्तों के साथ में दोस्तों शेयर करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.